Hello everyone, मेरा नाम SURAJ ANAND है और हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे कि टॉपिक किस हिसाब से चल रही हैं, किस हिसाब से चीज़ों को धीरे-धीरे करके आगे लेकर के जाया जा रहा है, किस तरह से एक आपके पढ़ाई को लेकर के सिस्टमेटिक फॉर्म की बातें मैं रोज़ आकर के करता हूँ और आप सभी को यही बताता हूँ कि अगर ये ना होता तो आपका एग्ज़ाम भी क्लियर नहीं होता। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है कि चीज़ें किस हिसाब से हमें नेगेटिव लोगों से बचना है, मार्केट में जो लोग घूम रहे हैं उनसे बचना है और किस हिसाब से अपनी पढ़ाई को एक पॉजिटिव डायरेक्शन में लेकर के जाना है। तो चलिए चीज़ों की शुरुआत कराते हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो कुछ इस प्रकार का है कि हम आज बातें करेंगे ASHOKA के बारे में। ASHOKA क्यों इम्पोर्टेंट है और ASHOKA से क्या-क्या सारे क्वेश्चंस बनते हैं। सबसे पहले तो मैं आप सभी को ASHOKA के बारे में बताता हूं कि ये किस डायनेस्टी की हुआ करते थे, मुझे एक बार कमेंट करके बताइएगा और यही मुझे पता लगेगा कि ये जो लोग हैं मेरी वीडियोस को सीरियसली ले, ले रहे हैं और इन्हीं लोगों को मैं शुक्रिया भी कहूँगा क्योंकि मेरी बताए रास्ते को ये लोगों फो-, ये लोग फॉलो कर रहे हैं, ये उसी पाथ पे चल रहे हैं जैसा मैं चाह रहा हूँ। और देखिएगा मेरे कहने के बाद जब आप चीज़ों को अपने ऊपर अप्लाई करिएगा तो रिजल्ट आकर के यही कहिएगा कि सर अगर आप ना होते तो हमारा ये पेपर भी क्लियर ना होता। तो ASHOKA की बातें करता हूं तो ASHOKA पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, उसके इंस्क्रिप्शन को लेके, उसके शिलालेख को लेकर के, उसके धर्म प्रचार को लेकर के, कैसे धम्मा का निर्माण कराया, कैसे अपने बेटे और बेटी को श्रीलंका भेज दिया, इन सारी चीज़ों को लेकर के बहुत सारे सवाल उभर करके आते हैं। कुछ सवाल लेकर के मैं आप सभी के सामने आया हूँ और एक सवाल आप देख पा रहे होंगे, मौर्य साम्राज्य के विभिन्न वास्तु वास्तुशिल्प तत्वों और उनके महत्व का परीक्षण दीजिए। और ज़रा ध्यान दीजिए दोस्तों, ये तो मौर्य समाज की बातें हैं, मौर्य साम्राज्य की बातें हैं। ASHOKA की भी बातें जब होंगी, ASHOKA की बातें भी जब मैं करूंगा तो कुछ इस प्रकार चलेंगी कि चीज़ें सिर्फ और सिर्फ ASHOKA तक ही रहेंगी। और ASHOKA के बारे में कहा जाता है ये काफ़ी ग्रेट किंग के तौर पे हमारे सामने उभर करके आए थे। कैसे कलिंग युद्ध के बाद में इन्होंने सारी चीज़ों को त्याग दिया था, किस तरह से जो धर्म प्रचार का जो एक शुरुआत देखा गया था, और शायद इसी वजह से जो इनका डायनेस्टी हुआ करता था, एक ये भी रीज़न है कि उनका जो डिक्लाइन का जो फेज़ है, विघटन होने की जो शुरुआत है, उनका हल्का सा अगर मैं कहना चाहूँ कि एक टाइप ये भी उभर करके आप सभी के सामने आएगा। तो चलिए ASHOKA पे बातें करते हैं। तो चीज़ें कुछ इस प्रकार चलेंगी। सबसे प्राचीनतम राजवंश कौन सा हुआ करता था? तो मौर्य वंश हुआ करता था। मौर्य सम-, साम्राज्य की स्थापना किसने करी थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने करी थी। कैसे करी थी, क्यों करी थी, ये सारी चीज़ें कहाँ से आएंगी मैं आपको बताऊंगा, टेंशन ना लीजिएगा, बस जुड़े रहिएगा। डाउट्स आए कमेंट करते जाइएगा और बस मैं ऐसे ही वीडियोस लेकर के आप सभी के सामने आता रहूँगा।
मौर्य वंश की स्थापना कब की गई थी? तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में की गई थी। उसी के बाद चाणक्य या कौटिल्य किसके प्रधानमंत्री हुआ करते थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य की हुआ करते थे। चाणक्य का दूसरा नाम क्या था? तो इनका नाम विष्णुगुप्ता हुआ करता था। तीन नाम अभी आप लोगों के सामने आए हैं, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस को ही डिस्कस करवा करके, तो इसीलिए क्वेश्चंस को करते जाइएगा, वीडियोस देखते जाइएगा, बिना पढ़े टॉपिक यहीं से आप लोगों को क्लियर होते जाएंगी। चाणक्य की बातें करूं तो अभी हमारे सामने कौटिल्य का नाम आया, चाणक्य का नाम आया और उसी के साथ ही विष्णुगुप्ता का नाम आया। तीन नाम आप लोगों को मिल गए हैं। और अब कभी भी इन फ्यूचर में जब पूछे जाएंगी कि इनके तीनों नाम कौन-कौन से हुआ करते थे या कितने नाम हुआ करते थे, आप लोग ये ज़रूर बता पाइएगा। उसी के साथ चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में सबसे अधिक मदद किसने की थी? तो चाणक्य ने ही की थी। आप लोगों को पता होगा कि चाणक्य की जो किताब है अर्थशास्त्र, उनमें सारी चीज़ें पाटलिपुत्रा के बारे में बताई गई हैं, किस तरह से चीज़ों को उन्होंने एक इकोनॉमिकल कंडीशन को ध्यान देते हुए टैक्सेस वगैरह इंट्रोड्यूस करके चीज़ों को आगे बढ़ाया है। उनका यही मानना था कि अगर स्टेट से अगर हमारे पास टैक्स नहीं आता है तो हमारा जो साम्राज्य है वो नहीं चल पाएगा अच्छे से। किसकी तुलना हाँ, किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र की बातें अभी जस्ट मैंने आप लोगों को बताया। और who is the writer of Arthashastra book, तो सिर्फ और सिर्फ विष्णुगुप्ता, चाणक्य या कौटिल्य ही हो जाएगा। किस शासक ने सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई की हत्या कर दी थी? तो अशोक ने करी थी, Ashoka the great, वही जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। सम्रा-, सम्राट अशोक की उस पत्नी का नाम लिखिए जिसने उसे प्रभावित किया था, तो वो कारू वाकी हुआ करती थी। उसी के साथ ही अशोक ने सभी शिलालेखों में से एक रुपयों से किस प्राकृत का प्रयोग किया था? तो मगधी का किया करता था वो। उसी के साथ ही बिंदुसारा ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को क्या भेजा था? तो तक्षशिला भेजा किया करता था। किस सम्राट का नाम देवन प्रियदर्शी हुआ करता था? तो सम्राट अशोक का नाम हुआ करता था। उनको हम यही कहते कहते थे कि ये देवों का जो प्रियदर्शी हुआ करता था। किस राजा ने कलिंग के युद्ध के नरसंहार को देख के बौद्ध धर्म को अपना लिया था? तो अशोक नहीं किया था। कलिंग का युद्ध कब हुआ था? तो 261 ईसा पूर्व में हुआ था। प्राचीन भारत का कौन सा शासक था जिसने अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना लिया था। एक चीज और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये जो तीनों राजा उभर करके आए थे, तीनों के अलग-अलग जाति थे। और अब यही सोचिए, कुछ ना कुछ रीजन ये भी आता है कि वो विघटन होने की जो शुरुआत है, डिक्लाइनेशन पीरियड है, क्योंकि अगर एक राजा अपने राजपाट को छोड़ करके सिर्फ धर्म का प्रचार करेगा तो कहीं ना कहीं चीज़ों को वो खराब करने की कोशिश करेगा। जाति के हिसाब से नहीं, सिर्फ और सिर्फ मैं साम्राज्य की बातें कर रहा हूँ, उसके हिसाब से चीज़ों को वो उस तरह से लेकर के नहीं जा, लेना लेकर के जाएगा जिस तरह से उसकी प्रजा चाहती होगी।
मौर्य साम्राज्य में कौन सी मुद्रा प्रचलित थी? तो पण हुआ करता था। अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो कुणाल हुआ करता था। अर्थशास्त्र का लेखक कस अर्थशास्त्र का लेखक किसके समकालीन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के ही समकालीन था, क्योंकि कौटिल्य हमारे सामने उसी टाइम आया करते थे। मौर्यन काल में शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा हुआ करता था? तो तक्षशिला हुआ करता था। यूनान के शासक सेल्यूकस ने अपने राजदूत मेगास्थनीस को किसके राज दरबार में भेजा गया था? तो वो चंद्रगुप्त मौर्य के ही शासन में उनको भेजा गया था। अब आप ये देखिए, हर एक क्वेश्चन से तीन से चार क्वेश्चन आप बना पाएंगे किस तरह से। एक अगर इसे ही माने तो सबसे पहले तो सेल्यूकस निकोटर जिसका पूरा नाम है वो कहाँ के थे? तो वो यूनानी हुआ करते थे, वो यूनान से ताल्लुक़ रखते थे। उनके राजदूत का क्या नाम था? तो मेगास्थनीस नाम हुआ करता था। उसकी किताब का क्या नाम था? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि उसके किताब का नाम इंडिका हुआ करता था। और उसी के साथ किसके दरबार में इसे भेजा गया था? तो वो चंद्रगुप्त मौर्य के ही दरबार में उसे भेजा गया था। वो कहने का मतलब ये है कि चंद्रगुप्त मौर्य को कौटिल्य ने बताया कि अगर मैट्रिमोनियल अलायंस ये करते हैं, अगर विवाह अगर रचाते हैं अपने दुश्मन की घर, दुश्मन के घर में, तो चीज़ें कुछ इस प्रकार चलेंगी कि वो जो दुश्मन है अब वो दुश्मन नहीं रह जाएगा। और वो यही मानते थे कोई सी भी दिक्कत अगर आए, इससे सीखने की बहुत बड़ी बात है दोस्तों। लाइफ में, ज़िंदगी में, पढ़ाई में, तैयारी में कोई सी भी दिक्कतें आई उसको सीधा जड़ से उखाड़ करके फेंकिए। मटेरियल बहुत है, कोचिंग बहुत है, इधर उधर जाएं ना जाएं, क्या करें, किसे फॉलो करें, उनको एक सॉल्यूशन मैं बताऊंगा, धड़ से उखाड़ करके फेंकिए। वन सॉल्यूशन का थीम अपने पढ़ाई में लाइए, किस हिसाब से चीज़ों को आगे लेकर के जाना है। मैं यहाँ हूँ तो डरने की कोई बात नहीं है। इसी के साथ ही अगर मेंस के क्वेश्चंस की ओर ध्यान दें तो Ashoka के बारे में इनके शिलालेख पे क्वेश्चन आते हैं, इनके आर्ट एंड कल्चर के भी क्वेश्चन हम देख पाते हैं, किस तरह से धर्म का प्रचार हुआ था, किस तरह से इन्होंने सारी चीज़ों को नीति के फॉर्म में अपनाई थी, कैसे फैलावा किया था, इन सबको लेकर के हम बातें करेंगे। और कोई सी भी दिक्कत आती है उसको सीधा कमेंट करिएगा, क्योंकि मैं छोटी से छोटी टॉपिक उठा करके आप लोगों को सॉल्व करने में विश्वास रखता हूं, क्योंकि वही सारी चीज़ें हैं। कल होके आप जब एग्ज़ाम में बैठिएगा, कल होके जब आप ऑफिसर बनिएगा, तो आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ मेरी ही कहानी याद आएंगी और आप उस टाइम आकर के मेरे से कहिएगा कि सर अगर आप ना होते तो हमारा ये पेपर क्लियर ना होता। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। कोई सा भी क्वेश्चन दिक्कत आता है, किसी भी टॉपिक पर डिस्कस करना है, मैं ज़रूर उस पर काम करूंगा और आप लोगों के सामने हमेशा मैं आता रहूँगा। तब तक के लिए thank you और जय हिंद।